उत्तर प्रदेश जिला गोंडा FCI डिपो में चार सौ छप्पन पुराने व वास्तविक कार्यरत श्रमिकों को उनकी नौकरी से निकालकर दर बदर भटकने को मजबूर करने वाले FCI मुख्यालय के दरवाजे पर आज दलित सेना ने धरना प्रदर्शन किया। उनका कहना है कि भारत सरकार की अधिसूचना 23 अप्रैल 2010 से लागू होने के उपरांत डिपो की मरम्मत के बहाने छुट्टी कर दी गई। उसके बाद श्रमिकों से कार्य नहीं लिया गया। 2011 में फर्जी तरीके से 222 श्रमिकों को आईडी बनाकर इंडक्शन पर कर दिया, जबकि भारत सरकार की अधिसूचना 23 अप्रैल 2010 से तीन वर्ष पूर्व के श्रमिकों को विभाग ने माना है, जबकि उस समय के पूर्व डिपो मैनेजर के हस्ताक्षर से वर्ष 2005 से 2007 की सूची एवं आईडी हमारे पास है। तब से यह सब श्रमिक दर दर की ठोकरें खा रहे हैं और अपने परिवारों के घरों में इसी आशा के चलते कुछ काम भी नहीं कर पा रहे हैं। यह मानिए कि श्रमिक भुखमरी की कगार पर है और बच्चे अशिक्षित रह रहे हैं। इतने पर भी 222 श्रमिकों को बचाने के लिए श्रमिक विभाग के अधिकारियों से पत्र के माध्यम से लिखित में कार्य पर लगाने की मांग करते रहे हैं तो मनगढ़ंत फर्जीवाड़ा का आरोप लगाकर मुंह बंद कर रखने या डर से चुप बैठ जाने का षड्यंत्र रच दिया, जबकि 222 श्रमिकों में विभाग ने खुद फर्जीवाड़ा किया है। इसको हर इंसान समझ नहीं सकता है, क्योंकि लेबर क्लास या तो अनपढ़ है या कुछ थोड़ा पढ़ा लिखा है। इसी का फायदा उठाकर कानून में से कानून निकालकर हम श्रमिकों पर फर्जीवाड़ा का आरोप लगाया जाता रहा है। एसबीआई जोनल ऑफिस नोएडा पर धरना प्रदर्शन के माध्यम से जब तक हम श्रमिकों को इंसाफ नहीं मिल जाता, तब तक हम इंसाफ के लिए धरने पर बैठे रहेंगे। BCN NEWS के लिए जिला गोंडा से संवाददाता की रिपोर्ट।